Hello students, welcome to PVR study. तो बच्चों, आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा दस की एनसीईआरटी गणित त्रिकोणमिति आपका चल रहा है 9.1 और क्वेश्चन नंबर होगा 11 नंबर, यानी 11 नंबर क्वेश्चन आज हम करेंगे। लेकिन आपने शायद देखा होगा ये क्वेश्चन मैंने पिछली क्लास में करवा दिया था। क्यों करवा दिया था ना? तो 12 नंबर पे आगे बढ़ें। 12 नंबर और 13 नंबर बहुत आसान है, आप होमवर्क कर लेना, ठीक है बच्चों। तो आज हम 14 नंबर क्वेश्चन आपको बताएंगे, ठीक है, सही है ना? किसी को कुछ कहना है तो बता देना। चलिए 14 नंबर क्वेश्चन पढ़िए पहले, फिर हम आपको फिगर दिखाएंगे और फिर हल करेंगे। बहुत आसान है प्यारे बच्चों, बस एक बार आप क्वेश्चन पढ़ लो प्यार से। कह रहा है कि 1.2 मीटर लंबी एक लड़की, ध्यान रहना चाहिए गर्ल है, लकड़ी नहीं है। हाँ, कुछ लोग लड़की को लकड़ी पढ़ लेते हैं, गलत है। चलिए 1.2 मीटर लंबी लड़की भूमि से 88.2 मीटर की ऊंचाई पर एक क्षैतिज रेखा में हवा में उड़ रहे गुब्बारे को देखती है। क्षैतिज रेखा का मतलब ऐसे ऐसे, ठीक है, लंबवत का मतलब ऐसे ऐसे, ठीक है। हाँ, क्षैतिज रेखा में क्या कर रही है, गुब्बारा को उड़ते देख रही। किसी भी क्षण लड़की की आंख से गुब्बारे का जो उन्नयन कोण है वो 60 अंश है। कुछ समय बाद उन्नयन कोण घटकर 30 अंश हो जाता है, क्योंकि गुब्बारा और दूर चला जाएगा। लड़की के मान लो सिर के ऊपर था तो और दूर जाएगा, जितना दूर जाएगा उतना कोण कम हो जाएगा, है ना, घटकर 30 हो जाता है। इस अंतराल के दौरान गुब्बारे द्वारा जो तय की गई दूरी है वो आपको ज्ञात करनी है। चलिए कर लेते हैं, बहुत आसान है बच्चों। पहले फिगर बनाएंगे। देखो मान लेते हैं कि लड़की यहीं कहीं है। देखो मैंने लड़की सही बनाया ना भाई, देख लो, नहीं बताना नहीं सही बनी होगी तो। ये मान लेते हैं क्या एक लड़की है, इसकी ऊंचाई कितना है बाबू, 1.2 मीटर है, मैं मान रहा हूँ, ठीक है, आप ऐसे बना लेना। ये क्या एक लड़की है, इसकी ऊंचाई 1.2 मीटर है। आसमान में कोई गुब्बारा उड़ रहा है जिसे ये देख रही है, तो भैया आसमान ऊपर है होगा, नीचे तो होगा नहीं। तो मान लो कि गुब्बारा यहाँ कहीं उड़ रहा है, इसे ये देख रही है, और ये गुब्बारा क्या करता है, क्षैतिज रेखा में उड़ रहे गुब्बारे को देखती है। यानी यहाँ से ये लड़की मान लो ये इसका आँख है, यहाँ इसका तल है, तो यहाँ से ये ऐसे क्या करती, ऊपर उड़ रहे गुब्बारे को देखती है। आगे देखो क्या कहता है, ध्यान देना। इसके बाद कह रहा कि कुछ समय बाद गुब हाँ सॉरी, जब देख रही है तो इसका जो कोण है आंख का गुब्बारे से 60 अंश का बन रहा है। और देखना आगे, कोण तो 60 अंश बन रहा है, लेकिन इतना ही नहीं, कह रहा है कि कुछ समय बाद उन्नयन कोण घटकर 30 अंश हो जाता है। यानी भाई गुब्बारा जो है कुछ समय बाद क्या होता है, कहीं और दूसरी थोड़ी और दूर चला जाता है। तो समझना, पहले गुब्बारा यहाँ था, फिर वो गुब्बारा कहाँ आ गया, यहाँ आ गया। लेकिन ध्यान रहे ऊंचाई कम नहीं हो रही धरती से गुब्बारे की, नहीं, ऊंचाई जो है उतना ही है, इसका केवल ये कोण घट के अब कितना हो गया बचवा, ये तीस अंश का हो गया। कहाँ से बन रहा था कोण? यहीं से बन रहा था, इसके आंख से ही। ये पहले साठ बन रहा था, फिर कितना बन गया ये, ये तीस अंश हो गया। आप कहोगे ऐसे कैसे कोण बन रहा है? ऐसे बन रहा है। गुब्बारे की जो जमीन से ऊंचाई है, देखो आपके क्वेश्चन में दिया है, भूमि से हाँ, ऊंचाई जो है कितना है, 88.2 मीटर है। यानी हम मान लेते हैं ये क्या है, जमीन है, ये मान लेते हैं जमीन है। अब ये जमीन कहाँ तक गई है कुछ पता नहीं है, पूरी जमीनें हैं। तो गुब्बारा की जो ये है बेटा, ये जो है बाबू, वो 88.2 मीटर है। भाई यही तो बोला था ना कि जमीन से ऊंचाई कितना है, 88.2 है। तो ये इसको भी हम यहाँ मिला देंगे, हमारा त्रिभुज बनेगा, तो ये भी 88.2 मीटर हो जाएगा। ठीक है, अब समझते चलना तुम, बिल्कुल टेंशन मत लेना। देखो बेटा यहाँ से समझो, अब थोड़ा इसमें गलत हुआ है। गलत क्या हुआ है, देखो जमीन से गुब्बारा की ऊंचाई है 88.2, तो ये ऊंचाई यहीं से नहीं है, लड़कियां जहां खड़ी है जमीन ये है वास्तव में। भाई ये लड़की जमीन पे ही खड़ी है, आसमान में तो खड़ी नहीं है ना, लड़की जमीन पे ही खड़ी है ना, तो ये इसकी ऊंचाई है वास्तव में। ये 88.2 जो है बेटा बाबू समझना, ये यहाँ तक है। ठीक है, समझ में आया? यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो ऊंचाई वो 88.2 है। आगे समझना। अब लड़कियां की ऊंचाई क्या है, 1.2 है। आपको देखने में 1.2 ज़्यादा लग रहा होगा, ये कम लग रहा होगा, लेकिन ये ऐसा माना गया है, ठीक है, रियल में नहीं है। तो भैया हम कह सकते हैं बाबू कि ये इतना 1.2 है, बोलो कह सकते हैं ना 1.2 मीटर है, क्योंकि लड़कियां 1.2 मीटर लंबी है। तो जब हम टोटल से 1.2 घटा लेंगे तो हमें ये कितना मिलेगा भाई, रियल में हमें जो ये मिल जाएगा वो 87 मिल जाएगा। बोलो सही बोल रहे हैं कि नहीं? सतासी मिल जाएगा ना। यानी हमें जो मेन हमें जिसका काम है वो कितना 87 है। इनके नामकरण कर दीजिए, मान लो कि ए बी हो गए, इनको सी डी मान लो, हाँ इनको ए बी सी मान लो, इसको इसको डी और ई मान लो। चलो आप समझते चलना, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, फिगर बन गया। देखो बेटा कुछ चीज़ें यहाँ दिखाने के लिए भी बनानी पड़ती हैं। हाँ भाई टोटल 88.2 मीटर था, इतने की दूरी 1.2 थी, इसमें से घटा दिया तो ये 87 आ गया, इतने में कोई दिक्कत नहीं। अब कुछ चीज़ें हम लिखेंगे। ज़मीन से गुब्बारे की ऊंचाई बराबर, यहाँ हल कर सकते हैं, ऊपर लिख सकते हैं ना, यहाँ पे आप लिख लो हल, फिगर आप पहले बना लेना चाहे तो अच्छा रहेगा। लिखो ज़मीन से गुब्बारे की ऊंचाई बराबर, गुब्बारे की ऊंचाई बराबर 88.2 मीटर, यही है ना। और क्या कहता है, लड़की की ऊंचाई बराबर, लिख लो बाबू लिख लो, लड़की की ऊंचाई बराबर 1.2 मीटर। तो अब आप डी ई निकालोगे तो कितना आएगा बेटा? डी ई बराबर 88.2 माइनस 1.2 इक्वल 87 मीटर। इतना सभी को समझ में आया? इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं? चलो अभी हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ जो दिया था जैसे वैसे लिखा है बस। अब हमें जो निकालना है हम उस पर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। आप थोड़ा गौर करना, जो निकालना बेटा समझना। हमें फाइंड क्या करनी है, कह रहा था कि गुब्बारा के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए, मतलब ये हमें बी ई निकालना है। गुब्बारा पहले यहाँ उड़ रहा था, यहाँ से उड़ के यहाँ आ गया तो कितनी दूरी आया ये हमें निकालना है। हमें कुछ अता पता है नहीं, लेकिन हमें ये पता हो गया और ये पता हो गया कोण ना, तो हम लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, यहाँ लिखिए त्रिभुज ए बी सी में कोण सी बराबर कितना है, 60 अंश है। देखो बेटा इसमें लंब दिया है और आधार, आधार यानी बी सी जो कि हमें नहीं पता है, तो इसमें हम क्या लगाएंगे, लंब बटे आधार ना, तो टेन लगेगा, लगा दो। कोण 60 अंश है, लंब बटे आधार, लंब यानी ए बी, आधार यानी बी सी। चलो फटाफट सारे मान रख दो। देखो बेटा ए बी का मान जैसे डी ई एट्टी सेवन है तो ये भी उतना ही होगा क्योंकि दोनों की ऊंचाई बराबर थी, और टेन साठ का मान अंडर रूट तीन होता है, तो हम कह सकते हैं इसकी जगह पर एट्टी सेवन अपान बी सी। हाँ क्रॉस मल्टीपल कर लो बेटा, इसमें तिरछा गुणा हर कोई करना जानते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं। हम्म बी सी बराबर कितना आएगा, eighty seven upon under root तीन। अंडर रूट तीन नीचे नहीं लिखेंगे उत्तर लिखते समय, तो ऊपर नीचे क्या करेंगे, रूट तीन से गुणा कर देंगे। ये फाइनल में आ जाएगा बी सी बराबर देखो ये कट भी जाएगा, eighty seven into under root तीन पाँच तीन लिख के देखो, ये तीन दूना छः, तीन नवा सत्ताईस, तो बी सी बराबर ट्वेंटी नाइन अंडर रूट तीन आएगा। बी सी कितना है, ट्वेंटी नाइन अंडर रूट तीन, यानी हम कह सकते हैं कितना आ गया, ट्वेंटी नाइन अंडर रूट तीन। हमें बी सी मिल गया, अब हम बी ई भी निकाल लेंगे। कैसे निकलेगा बताता हूँ। इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लीजिए, फिर आगे चलते हैं, अगले बने हुए त्रिभुज पूरे बड़के वाले मिलेंगे। डी ई सी में, डी ई सी में इसको लिख लीजिए, मिटाता हूं मैं इसे इतना, ये मिटाऊंगा जितना हल है, जल्दी लिखो। हो गया डन, आगे चलिए।
चलिए इसको भी हम वैसे ही कर लेंगे जैसे उसको कर रहे थे, एकदम सेम टू सेम वैसे ही करेंगे। देखो बेटा आप त्रिभुज डी ई सी में देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखो त्रिभुज डी ई सी में, देखो इसमें भी कोण सी बराबर कितना दिया है बबुआ, तीस अंश दिया है ना बेटा, तीस अंश दिया है। जो बच्चे कमेंट के पीछे पड़े हैं पढ़ लो, चुपचाप पढ़ लो, अच्छा है। कमेंट के चक्कर में ना पढ़ो, क्लास खत्म हो जाएगी, कमेंट करना सब बताएंगे। नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करो, कुछ भी कहना है, कमेंट के पीछे ना पड़ो। चलो ठीक है बेटा, देखो ये सी तीस अंश आ गया। अब इसमें अगर आप गौर करो, अगर कोण सी पर बन रहा है, इसके सामने की भुजा लंब है, नीचे आधार है, यानी हमें लंब और आधार दिया है, लंब आधार टेन में होता है और कोण का मान तीस है, तो हम लगाएंगे टेन तीस बराबर लंब बटे आधार। लंब सामने की भुजा डी ई, आधार पूरा पूरा बेटा ई सी या फिर सी ई, जो भी तुम चाहो लिख सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा D E upon C E, tan तीस का मान वन अपान रूट तीन इक्वल डी ई का मान आप सबको पता है एट्टी सेवन आया था, तुम सब देख रहे हो एट्टी सेवन है, अपान सी ई। देखो भैया सी ई या फिर ई सी जो भी कहो इसे पढ़ लो। ये पूरा निकालने के लिए हम क्या करेंगे भैया, हमें पूरा निकालना है, हम ये और ये जोड़ देंगे, ये और ये जोड़ देंगे, यानी बी सी में बी ई जोड़ देंगे ना भाई, सही बोल रहा हूँ ना, बी सी में बी ई जोड़ देंगे, या फिर हम ऐसा भी कह सकते हैं, अगर हमें सिर्फ बी ई निकालना है, अगर हमें सिर्फ बी ई निकालना है तो हम सी ई से बी सी घटा देंगे, ये भी कर सकते हैं, लेकिन वो बाद में करेंगे, पहले तिरछा गुणा करो। तो सी ई बराबर हो जाएगा आपका 87 इंटू अंडर रूट तीन, यानी ये क्या आ गया आपका सी ई आ गया बेटा। तो C E S equation number second बन गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं, यानी हमें सी ई या फिर ई सी मिल गया, हाँ पूरा पूरा बड़का वाला हमें मिल गया। अब हम एक काम कर सकते हैं, हमें ये पूरा पूरा मिल गया, इसे हम कह सकते हैं 87 अंडर रूट तीन, यानी ये पूरा पूरा हमें मिल गई पूरी पूरी, और ये भी मिली है। हमें ये निकालना है भैया बी ई, तो बी ई निकालना बेटा बहुत आसान है, आप यहाँ लिख लो। तो बी ई बराबर सी ई माइनस बी सी, ठीक है। सी ई से जब बी सी घटा दोगे बेटा तो आपका आंसर आ जाएगा, तो ये 87 अब अंडर रूट तीन माइनस अभी अभी जो आया था 29 अंडर रूट तीन ना, घटा लो 29 अंडर रूट तीन। देखो ये रूट तीन रूट तीन वाला दोनों में समान है, इनके करड़ीगत जो है वो घट जाएंगे, हाँ सत्रह में से नौ गया आठ और सात में से दो गया पाँच, अट्ठावन आएगा। यानी एट्टी सेवन से ट्वेंटी नाइन घटा लोगे बेटा तो फिफ्टी एट आएगा अंडर रूट तीन। ये आ गया आपका बी ई। और हमें क्या करना था, बी ई ही निकालना था, बी ई ही फाइंड करनी थी, है ना। ये आंसर आ गया, यानी हम कह सकते हैं बी ई कितना आ गया, फिफ्टी एट अंडर रूट तीन। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। इस तरह से बेटा आपका ये पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अगर आपके मन में कोई सवाल है, कुछ भी कहना है तो अब आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, बहुत जल्दी ध्यान दीजिएगा, नजरें गड़ा के रखिएगा, कहीं जाइएगा नहीं। अगला क्वेश्चन बहुत जल्दी देखिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख लीजिए। अभी तक PVR study सब्सक्राइब नहीं किया बेटा तो तुरंत सब्सक्राइब कर लो, जिससे कि फ्री फ्री पढ़ सको घर बैठे। अगला क्वेश्चन दिखाएंगे, उसके पहले एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, वो देख लीजिए। अगर आप या आपके घर परिवार में रिलेटिव में कोई भी ब्रॉडबैंड इंटरनेट लगवाना चाहता है तो एयरटेल के बारे में भूल कर भी मत सोचना, क्योंकि हमारे लगभग साढ़े ग्यारह हज़ार यानी ग्यारह हज़ार तीन सौ सोलह रुपये का रिचार्ज वन मंथ का, ओ सॉरी वन ईयर का इनका होता है, एक साल का मैंने करवाया। कोई भी प्रॉब्लम होती है, केबल वगैरह कट गई, इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया, इनकी कोई सुनता नहीं है, आप परेशान रहोगे, आपका बिजनेस चौपट हो जाएगा। इनके चक्कर में इनका इंटरनेट सही चले इसके लिए आपको एक दो कर्मचारी रखना होगा। तो ऐसा इंटरनेट क्यों यूज करेंगे भाई? हमारी इनसे बहुत बहस होती है, कुछ नहीं करते हैं, हमारे पैसे बर्बाद हुए, हमने कहा ठीक है हम लोगों को जागरूक करेंगे, बाकी आपकी इच्छा, ठीक है। स्क्रीन पे देख लीजिए, मैंने लिखा है, हमारे लैंडलाइन नंबर भी आपको दिख रहे हैं, बैलेंस भी दिख रहा है, लगभग साढ़े आठ हज़ार से ज़्यादा बैलेंस अभी भी बचा है, लेकिन कोई मतलब नहीं है, तो मत यूज करना भाई कभी इसे। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, सबसे ऊपर देखिए आपको दिख रहा होगा। किताब लिए हो तो आप लोग किताब खोल लीजिए। एक्सरसाइज है 9.1, क्वेश्चन नंबर है बेटा आपका 15 नंबर। त्रिकोणमिति पढ़ रहे हैं आप कक्षा 10 की एनसीईआरटी गणित। कह रहा कि एक सीध राजमार्ग पर, सीध राजमार्ग नहीं, इसे बोलेंगे एक सीधे राजमार्ग पर, ठीक है। राजमार्ग का मतलब होता है एक प्रकार से राष्ट्रीय मार्ग, हम्म, मतलब हाईवे जिसे आप तुम समझ सकते हो। एक हाईवे है जो बिल्कुल सीधा है, कह रहा है एक मीनार के पाद तक जाता है। मीनार के पाद का मतलब होता है उसके पैर तक, यानी पांव तक, ठीक है। जैसे मैं यहाँ खड़ा हूं तो हम कहें कि हमारा पाद कहाँ है, तो पाद का मतलब पैर जहाँ है, वो पाद का मतलब कुछ और मत समझना, समझ रहे हो ना। यानी उसके कहाँ तक जाता है, पैर तक, ठीक है। कह रहा मीनार के शिखर पर खड़ा एक आदमी एक कार को 30 डिग्री के अवनमन कोण पर देखता है। अब भैया मीनार ऊपर है, उसके अगर शिखर पर यानी ऊपर मीनार के ऊपर अगर कोई खड़ा है तो नीचे को देखेगा, कार नीचे ही तो जाएगी ना। अब भाई मीनार बड़ी सी होती है, कार छोटी सी होती है, ऐसा तो है नहीं कि कोई आदमी जो मीनार के ऊपर खड़ा है वो कार को ऐसे देखेगा, कार तो नीचे जमीन पे जा रही ना, ऐसे देखेगा, तो अवनमन कोण बनेगा। आगे कहता है जो कि मीनार के पाद की ओर एक चाल, एक समान चाल से जाता है, यानी वो जो है, हाँ क्या कह रहा है, जो कार है वो सीधा सीधा धीरे धीरे मीनार की तरफ को जा रही है। कह रहा छह सेकंड बाद कार का अवनमन कोण साठ अंश हो जाता है। अवनमन कोण बढ़ क्यों जाता है? क्योंकि कार धीरे धीरे मीनार के पास आ जाती है। पहले अगर वो आदमी मीनार पर से कार को ऐसे देख रहा था, तो जब वो मीनार के पास आ गई कार तो वो ऐसे देखेगा, तो जब ज़्यादा झुकेगा तो कोण और बढ़ जाएगा। ठीक है, कह रहा कि इस बिंदु से मीनार के पास तक पहुंचने में कार द्वारा लिया गया समय ज्ञात कीजिए। यानी जब कोण साठ अंश हो जाता है उसके बाद जो समय लगता है कार को मीनार तक पहुंचने में, वो समय बताइए। तो बेटा सबसे पहले हम चित्र बनाएंगे, इसमें चित्र ही मेन होता है। अगर आपने फिगर बना लिया तो आपने क्वेश्चन लगा लिया। हम मान लेते हैं ये क्या एक मीनार है, मीनार के ऊपर एक आदमी भी खड़ा है, ध्यान देना, मतलब खड़ा है या बैठा है, कुछ भी मान लो तुम। हम्म, तो हम ये मान लेते हैं क्या बेटा, ये एक मीनार है। मीनार को तुम कैसे भी मान सकते हो, हम इसको ऐसे ही मान लिए कि क्या एक मीनार है। तुम एक सीधी सीधी लाइन भी खींच सकते हो। इस पे मान लो कोई आदमी एक है, खड़ा है या बैठा है, कैसे भी अवस्था में है। हाँ, यहाँ से ये क्या कर रहा है, देख रहा है कि इसको कार को, कार एक राष्ट्रीय राजमार्ग पर आ रही है, जो कि सीधा राजमार्ग कहाँ जा रहा है, मीनार के पैर तक जाता है। तो हम मान लेते हैं ये राजमार्ग है, ये क्या है, राष्ट्रीय राजमार्ग है, और यहीं पे कहीं कार है, ऐसे मान लो ये क्या है, कार है। गोच दिया हूँ भले में, लेकिन ये क्या है, कार है, मानते हैं मैथ में। हाँ? ये सीधा कहाँ जा रही बेटा, राजमार्ग की तरफ को आ रही है, और ये आदमी यहाँ से देख रहा है कार को, तो इसका कोण कितने का बन रहा है, तीस अंश का बन रहा है। यही तो बता रहा था ना। फिर कह रहा है कि कुछ समय बाद ये कोण जो तीस था वो बढ़ के साठ हो जाता है, यानी जब ये कार धीरे धीरे इसके और पास आ जाती है तो ये कोण क्या होता है, घट जाता है और ये साठ हो जाता है। समझ में आया? आपको पता है अगर ये कार मीनार के जस्ट पैर तक पहुंच गई तो कोण नब्बे भी हो जाएगा। हाँ, कोण कितना हो जाएगा, नब्बे अंश का हो जाएगा, क्योंकि इसके क्या हो गई, पास पहुंच गई, एकदम पास जैसे पहुंचती जाएगी वैसे कोण बढ़ता जाएगा। ठीक है, इसको मैं थोड़ा गोचा पोंचा था, थोड़ा ऊपर सही कर देता हूँ, ये तुम्हें समझाने के लिए ऐसा बताया था। और तुम अपनी किताब में क्वेश्चन में हल करते समय एग्जाम में ऐसे सीधा सीधा खींच लेना, ये आदमी और ये कौवा बनेगा नहीं, वहाँ पे गंदा लगेगा, ये ठीक है। हाँ, इनके नामकरण कर दीजिए, आप कुछ भी लिख दीजिए, A B C D, C और डी। हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, नहीं, बस इतना ही बनाना था, चित्र हो गया, काम खत्म। अब क्या करना बेटा, त्रिभुज ए बी डी में, त्रिभुज ए बी डी में पहले छोटे त्रिभुज में लेंगे, फिर बड़े त्रिभुज में, और इस तरह से पूरा हल कर डालेंगे। ठीक है, यहाँ पे लिखो हल। क्वेश्चन का हो तो मैं हटा दूं, नहीं तो रहने दो, चलो ठीक है, यहाँ पे लिख लो हल, दिख नहीं रहा है, लिखो, कोई दिक्कत नहीं। त्रिभुज ए बी डी में कोण डी बराबर साठ अंश, और इसमें एक चीज और देखो बेटा, सिर्फ कोण ही दिया है, बाकी ना तो मीनार की ऊंचाई दी गई है और ना ही हमें आधार दिया है, कुछ नहीं दिया है। लेकिन हमारे पास क्या है, लंब और आधार है। अगर इस पे कोण बन रहा है तो ये क्या है, लंब, ये क्या है, आधार है। तो हम क्या कह सकते हैं, लंब आधार टेन में होता है, हम कहेंगे टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, लंब में ए बी, आधार में बी डी। थीटा का मान देखो बेटा, कोण साठ दिया है तो साठ रख दोगे, ए बी और ये जो भी है इनमें हमें किसी का मान नहीं पता है, तो हम क्या करेंगे, ए बी अपान ये बी डी, टेन साठ का मान रूट तीन रखेंगे, A B upon B D. हम पहले ए बी का मान यहाँ से निकाल लेंगे तो अंडर रूट तीन इंटू बी डी आएगा। ठीक है बबुआ, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं, यानी हमने ए बी का मान निकाल लिया। अब हम बड़के वाले त्रिभुज में लेंगे, त्रिभुज ए बी सी में, यहाँ पे दूसरा साइड में कर लो, बगल में लिखो, ऊपर दिख रहा है ना, यहाँ तक दिख रहा है, यहीं तक मैं करूँगा। लिखो अब त्रिभुज ए बी सी में कोण सी बराबर तीस अंश, समझना एंगल सी कितना बेटा, थर्टी डिग्री है। इसमें भी वही कंडीशन है, सामने की भुजा लंब है, नीचे की भुजा आधार है, यानी इसमें भी हम कह सकते हैं टेन थीटा इक्वल लंब ए बी आधार सी डी। यहाँ से कुछ समझते चलना तुम, तो ये क्या हो जाएगा, टेन तीस अंश, थीटा का मान A B upon C D, A B का मान वन अपान रूट तीन, और ये कितना हो जाएगा बेटा, टेन तीस का मान वन अपान रूट तीन, A B upon C D, ऐसे हो गया। यहाँ से समझना तुम थोड़ा सा, देखो बउआ समझना, ए बी का मान हम यहाँ से इतना रख सकते हैं, तुम्हें दिख रहा है कि नहीं, हाँ रख सकते हैं ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना, ठीक है, डोंट वरी। चलो हम वहाँ ले चलते हैं इसको आगे पकड़ के। यहाँ किसका मान निकालेंगे हम, यहाँ पे हम बी सी का मान निकालेंगे, लेकिन यहाँ पे आप लोग थोड़ा कंफ्यूज होंगे। देखो बाबू यहाँ पे ये समझना, हम पूरा पूरा ए बी सी अगर ले रहे हैं तो हम यहाँ बी सी लिखेंगे ना, सी डी नहीं लिखेंगे कहीं, ये थोड़ा मिस्टेक हुआ है, बी सी लिखेंगे क्योंकि हम पूरे पूरे त्रिभुज में ले रहे हैं, तो बी सी लेंगे बाबू, ठीक है। तो यहाँ से हम बी सी निकालेंगे तो ये अंडर रूट तीन ए बी आएगा, क्या आएगा, बी सी आएगा अंडर रूट तीन ए बी। अब यहाँ ध्यान देना, जो बी सी है ये पूरा पूरा, चाहे तो सी बी बोले या बी सी, इसमें देखो दो पार्ट है, एक सी डी है एक बी डी है, है ना। तो हम इसकी जगह पर सी डी धन बी डी भी लिख सकते हैं, सी डी धन B D equal under root तीन इंटू ए बी, ऐसा लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना भैया, नहीं। अब तुम एक चीज़ समझना, ए बी की जगह पे हम कुछ और लिख सकते हैं, वो क्या, समीकरण एक से ए बी की जगह पे रूट तीन बी डी लिख सकते हैं। नीचे दिख रहा है, तो ये आपका हो जाएगा सी डी धन B D equal under root तीन इंटू अंडर रूट तीन और ये बी डी, बी डी, समझ रहे हो ना। देखो बेटा इनको जोड़ लोगे तुम तो ये क्या आ जाएगा भाई, सीधी सी बात है, ये जितना था उतना ही रहेगा, तीन का रूट तीन में गुणा होगा तो तीन हो जाएगा और बी डी बस ये इतना ही रहेगा, सी डी धन बी डी इक्वल तीन बी डी, ठीक है। देखो बेटा जब ये तीन बी डी इसमें से घट जाएगा, यहाँ पर आगे जगह नहीं है, हम इसको यहीं छोड़ के इसको मिटाएंगे, लिखना चाहो तो लिख लो फटाफट साथ में, ठीक है। इसको मिटा के हम यहाँ ला के इधर हल करेंगे, नहीं तो कहो ऊपर हल कर दूं, चलो ऊपर हल कर देता हूँ, जाने दो नहीं मिटाऊंगा। सी डी बराबर निकालेंगे, ये बी डी इधर जाएगा, इसमें से घट जाएगा, वो तुम्हें बहुत अच्छे से पता है, पता है ना बाबुआ। यही निकाल लो, फिर क्या करना है, यही निकाल लो, नहीं ऊपर है कर लो, ऊपर कहाँ तक दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है ना, ठीक है। तो यहाँ देखो बेटा, यहाँ से सी डी निकालेंगे, समझना आप तुम, सी डी बराबर हो जाएगा तीन बी डी माइनस का बी डी, तीन बी डी ये वैसे लिख दिया, ये बी डी उधर गया, क्या हो गया, माइनस हो गया। तो बेटा ये सी डी बराबर तुम्हारा आ जाएगा टू बी डी, ठीक है। सी डी कितना आ गया, टू बी डी आ गया, यानी बी डी अगर निकालना चाहो तो सी डी अपान टू हो जाएगा। यहाँ पे तुम C D upon two equal B D निकाल लो, ये इक्वेशन नंबर सेकेंड हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं ना। चलो क्वेश्चन मैं हटाई देता हूँ। पहले मैंने इसको यहाँ तक किया, इक्वेशन नंबर फर्स्ट फाइंड किया, फिर मैंने यहाँ से यहाँ तक किया इक्वेशन नंबर सेकंड, मतलब यहाँ तक किया, यहाँ के बाद में जस्ट ऊपर किया तो सेकंड इक्वेशन आ गया। दोनों इक्वेशन आ गए, इनको लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो। अब मुझे इधर जरूर मिटाना पड़ेगा, इधर मिटाऊंगा, जल्दी करो, हो गया। चलो साथियों, इसमें एक चीज़ दिया है, वो मैं तुम्हें नहीं दिखाया अभी तक। क्वेश्चन में अगर तुम ध्यान से देखो तो यहाँ सी डी का मान दिया है। कैसे, मैं क्वेश्चन थोड़ा जूम करूंगा, तुम ध्यान से देखो और फिर एक बार पढ़ो, फिर मैं बताता हूँ, फिर इसको हल करता हूँ। क्वेश्चन दिख रहा तुम्हें? देखो कह रहा है, शुरू से पढ़ देता हूँ। एक सीध राजमार्ग एक मीनार की पात तक जाता है। मीनार के शिखर पर खड़ा एक आदमी एक कार को तीस अंश के अवनमन कोण पर देखता है, जो कि मीनार की पात की ओर एक समान चाल से जाता है। कौन जाता है? कार जाती है। छः सेकंड बाद कह रहा है, छः सेकंड बाद कार का अवनमन कोण साठ हो जाता है। छः सेकंड बाद का मतलब ये है बेटा कि जहां पर वो कार थी पहले, जहां कोण तीस अंश था, वहां से जब वो जहां कोण साठ होता है वहां तक जाने में छः सेकंड का टाइम लेती है। छः सेकंड का टाइम लेती है, मतलब ये कार पहले यहाँ थी तब कोण तीस अंश का था, यहाँ थी ना, जब यहाँ से यहाँ गई तो छः सेकंड का टाइम लगा था। कितना लगा था बेटा? इतने में छः सेकंड का टाइम लगा था, यानी सी डी का मान छः दिया था। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ पर हम लिख सकते हैं समीकरण दो से, लिखो समीकरण दो से समीकरण दो अभी अभी आया है तुम्हारा B D equal C D upon two. तो बेटा यहाँ से तुम निकाल लोगे, सी डी का मान दो रखोगे, ये छः रखोगे, बराबर तीन सेकेंड। यानी हम कह सकते हैं कि बी डी बराबर कितना, तीन सेकेंड। और हमें बी डी ही तो निकालना था कि कार इस स्थान से मीनार तक कितनी देर में पहुंचेगी ना। देखो आप लिखा है मीनार के पास तक पहुंचने में समय जो लग रहा है उसे ज्ञात कीजिए, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एक बार क्वेश्चन को फिर से पढ़ना तब ज़्यादा समझ में आएगा। कोई डाउट है तो कमेंट करके बताइए। अगर अभी तक आपने PVR Study को सब्सक्राइब नहीं किया बाबू तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो जल्दी से। हम्म, अब ये अवनमन कोण क्या है, उन्नयन कोण क्या है, साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण कैसे होता है, ये सारे बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए आप हमारी बेसिक क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं, वो मैं बताता हूँ। देख लीजिए एक नज़र में। कक्षा दस के बच्चों के लिए ये पचास परसेंट की छूट जो दस जनवरी तक है, इसे इकतीस जनवरी तक बढ़ा दिया गया। अगर आप कक्षा दस में हैं तो आप इकतीस जनवरी तक इस कोर्स को ले सकते हैं। PVR Study ऐप में जाकर के आज ही ज्वाइन कर लें। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ेंगे, कहीं भाग के नहीं जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन तुरंत। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। ध्यान दीजिए, कह रहा मीनार के आधार से, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, हमारे टाइपिंग मास्टर ने आधार को आधार लिखा है, जबकि क्या है आधार, आधार मतलब बेस, से एक सरल रेखा में चार मीटर और नौ मीटर की दूरी पर स्थित दो बिंदुओं से मीनार के शिखर के उन्नयन पूरक कोण है। मतलब थोड़ा सा अजीब टाइप का लग रहा है ना ये, लेकिन अभी फिगर बनाएंगे तो क्लियर हो जाएगा। पहले एक मीनार के बारे में बात हो रही, तो पहले आप क्या करोगे भाई, आवाज़ आ रही ना, पहले एक मीनार बनाओगे। यहाँ पर त्रिकोणमिति में एक खास बात है, हमें चाहे मीनार बनाना हो, चाहे दीवार बनाना हो, चाहे कुत्ता बिल्ली बनाना हो, चाहे जानवर बैल बनाना हो, हम सब के लिए एक रेखा ही खींचते हैं। मतलब समझ रहे हो, सीधा सीधा रेखा ही खींचा जाता है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर कहा जाए कि एक मीनार तो हम यहाँ दीवार नहीं बनाने लगेंगे गोल मटोल, ठीक है। ये क्या हो गया मीनार। आगे देखिए फिर से पढ़ते हैं क्वेश्चन, जहाँ समझ में आ गया चित्र बन गया, फिर इसको लगाना आसान है। सिर्फ और सिर्फ फिगर बनाना ही बड़ी बात होती है त्रिकोणमिति में। बस देखिए कह रहा कि मीनार के आधार से और एक सरल रेखा में, सरल रेखा का मतलब सीधा सीधा, चार मीटर और नौ मीटर की दूरी पर स्थित दो बिंदुओं से मीनार के शिखर के उन्नयन कोण पूरक कोण है। देखो पूरक कोण मतलब जानते हो, कंप्लीमेंट्री एंगल। पूरक कोण का मतलब दो ऐसे कोण जिनको जुड़ करके नब्बे होता है। जैसे देखो पति पत्नी पूरक होते हैं एक दूसरे के, समझ रहे हो। और अब कुछ लोग कहेंगे इसका भी गलत मतलब निकाल लेंगे, भाई शादी अगर पति पत्नी में से एक है तो अकेले तो होगी नहीं, हाँ, यानी शादी के लिए दो होना चाहिए, तभी तो पूरक होंगे एक दूसरे के।
तो बस कुल मिला करके ऐसे आप समझ लो। वैसे पूरक के लिए क्या चाहिए, इसमें कोण में नब्बे अंश, मतलब दो कोण जिनका योगफल नब्बे हो जाए। जैसे देखो अगर मैं कहूँ साठ अंश, साठ अंश का पूरक कोण क्या है, तो भाई साठ अंश में कितना जोड़ दें कि नब्बे हो जाए। आपको पता है साठ में अगर हम तीस जोड़ दें तो नब्बे हो जाए, यानी हम कह सकते हैं कि साठ का पूरक कोण तीस है। हाँ, पचास अंश का पूरक कोण क्या है, तो पचास अंश का पूरक कोण पचास में कितना जोड़ दें कि नब्बे हो जाए, सिंपल सी बात है चालीस जोड़ने पे नब्बे होगा, यानी पचास का जो पूरक कोण होगा वो कितना होगा, चालीस होगा। समझ गए ना। यानी कहने का मतलब ये है इस फिगर में जो हमें बोल रहा था कि इसमें जो इनके कोण बनेंगे उन्नयन, वो दोनों को जोड़ करके नब्बे ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा या कम नहीं होना चाहिए। आइए ठीक है, दो बिंदु बना लेते हैं, ये पहला बिंदु है, ये दूसरा बिंदु है, ठीक है, क्लियर। इनको खींच देंगे ऐसे, सीधी सरल रेखा में बोल रहा था मैंने, सीधी और सरल रेखा खींच दिया। कह रहा था कि मीनार के आधार से चार मीटर और नौ मीटर, भैया मीनार यहाँ है तो चार मीटर चलेंगे तो पहले तो यही मिलेगा ना, फिर नौ मीटर मतलब ये, समझते चलना भाई यार। देखो यहाँ से ये क्या है, ये चार मीटर यहाँ तक है, इसके बाद ये टोटल कितना है नौ मीटर, यानी नौ मीटर वाली दूरी इस पे आ रही है, इस पे चार मीटर वाली इस पे आ रही है। समझते चलो। कह रहा था कि इनका जो उन्नयन कोण है वो पूरक है, तो पूरक है मतलब अब हमें कोण वोण तो पता है नहीं कितना है, ना कुछ दिया है, तो हम मान लेंगे। पहला कोण हमने मान लिया कि थीटा है। देखो बेटा अगर पहला थीटा है तो पूरक कोण की भी बात कर रहा है तो दूसरा नब्बे माइनस थीटा होगा। हाँ सिंपल सी बात है, ये क्या होगा, नब्बे माइनस थीटा होगा, क्योंकि कह रहा है कि दोनों क्या है, पूरक हैं। भाई सीधी सी बात है, इसके बारे में थोड़ा और एक्सप्लेन अगर मैं कर दूं, यहाँ समझो, अगर एक कोण हमने मान लो पैंसठ अंश मान लिया तो दूसरा कोण कितना होगा, भाई सीधी सी बात है, अगर एक मैंने पैंसठ मान लिया तो दूसरा नब्बे माइनस पैंसठ होगा, इसमें से घटा के देखो ना यार पच्चीस होगा ना, है ना। तो वैसे इसमें मैंने एक थीटा माना तो दूसरा नब्बे माइनस थीटा होगा, ठीक है। अब देखो आगे इतना हो गया, इनके नाम लिख लीजिए ए बी सी डी कुछ भी। चलिए ए बी और ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर नाम सी और यहाँ पर डी। ये नाम लिखने के लिए, इनका नामकरण के लिए मैंने थोड़ा सा इनको इधर उधर कर दिया, ठीक है, क्लियर। अब हमें क्या करना है, करा सिद्ध कीजिए मीनार की ऊंचाई छः मीटर है, मतलब ये वाली ए बी कितना है बचवा, छः मीटर है, ये हमें प्रूव करना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, चलो कर लेते हैं। आगे बढ़ो भाई फटाफट, और खाओ पियो नहीं पढ़ते टाइम, चुपचाप केवल पढ़ाई करो बस, नहीं तो बहुत मार पड़ेगी जान लो। चलो देखो आगे, अब क्या करेंगे, इसको मिटाते हैं। कहाँ गया मिटाने वाला, देखिए फिगर मैंने थोड़ा सही कर लिया, इसमें साइड में जो ये नौ मीटर यहाँ थोड़ा कम जगह आ रही थी, मैंने इसको पूरा पूरा कर दिया, अब अच्छे से दिख रहा है। अब देखो बेटा इसको हम हल करेंगे, ठीक है। सबसे पहले त्रिभुज ए बी सी में, पहले छोटे वाले में ए बी सी में, ठीक है, यहाँ साइड में दिख रहा है ना, यहाँ पर, यहाँ पे लिखो हल।
त्रिभुज ए बी सी में यहाँ पर अगर आप ध्यान दीजिए तो एंगल सी थीटा है ना बेटा, कोण सी क्या है, थीटा है। और इसमें एक चीज़ और दिया है, बी सी दिया है बेटा चार मीटर दिया है, और ए बी हमें छः मीटर प्रूव करना है, उसे हमें लेना नहीं, लिखना नहीं है, ठीक है। तो हम इसमें क्या करेंगे, ए बी का मान हमें रखना नहीं, हमें छः ले आना है, ठीक है। चाहे तो आप लिख लेना भले, लेकिन उसको यूज नहीं करना है। तो सीधी सी बात है, हमें क्या क्या दिया है, लंब दिया है और आधार दिया है, जबकि लंब जो छः दिया उसे हमें लिखना नहीं है, इसको फालतू में लिख दिया हूँ, हमें लाना है, प्रूव करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, लंब आधार टेन में होता बेटा, तो हम लगाएंगे टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, लंब यानी ए बी, आधार मतलब बी सी। थीटा का मान थीटा ही है क्योंकि इसमें कोण का मान तो दिया है नहीं, कि दिया है, नहीं दिया है ना, नहीं। तो हम कहेंगे कि टेन थीटा बराबर ए बी अपान फोर, क्यों भाई यही दिया है ना, टेन थीटा बराबर ए बी अपान फोर, ये हो गया इक्वेशन नंबर फर्स्ट, समीकरण नंबर पहला। अब करेंगे त्रिभुज ए बी डी में, ए बी डी में पूरे पूरे में लिखो कोण डी बराबर नब्बे माइनस थीटा, और इसमें बेटा बी डी दिया है नौ मीटर, ठीक है। इसमें भी वैसे ही सब कुछ करेंगे, तो इसमें भी टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर आएगा लंब बटे आधार, लंब यानी ए बी, आधार यानी बी डी, बी डी का मतलब नौ, क्योंकि बी डी नौ दिया मैंने डायरेक्ट रख दिया, ठीक है। तो बेटा देखो नब्बे माइनस थीटा आपने त्रिकोणमिति पढ़ा है, मैंने आपको बहुत बार पढ़ाया है, आप सबको बहुत अच्छे से पता है कि टेन नब्बे माइनस थीटा कॉट थीटा हो जाता है, हो जाता है ना। इसके बाद यहाँ आके हल करो, मैं बताता हूँ इधर साइड में, चलो। तो बेटा ये क्या हो जाएगा, कॉट थीटा हो जाएगा। क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा कॉट थीटा, यानी कॉट थीटा बराबर ए बी अपान नाइन। ये इक्वेशन नंबर हो गया सेकंड। इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इक्वेशन नंबर सेकंड आप दोनों का गुणा कर लीजिए, ठीक है। दिख रहा है ना, नहीं दिख रहा मैं क्वेश्चन हटा देता हूँ, चलो कुछ सेकंड रुक के, थोड़ा सा फंसा था ना, कोई दिक्कत नहीं। तो बेटा हम क्या करेंगे, लिखेंगे समीकरण एक गुणा समीकरण दो, समीकरण एक और दो दोनों का मल्टीपल कर लो, इसमें कोई दिक्कत नहीं बाबू। चलो समीकरण एक है टेन थीटा, इधर साइड हम दाहिना पक्ष को दायां पक्ष में, बायां पक्ष को बायां पक्ष में गुणा करेंगे, तो इसमें दायां पक्ष में टेन थीटा है, ये बायां पक्ष में कॉट थीटा था, ये इसमें दायां पक्ष में ए बी अपान फोर था और इसमें ए बी अपान नाइन था। हम्म, देखो यहाँ से समझना, आ, मैं इसको कहीं और हल करके यहाँ ला के रख दूंगा क्योंकि यहाँ पे जगह थोड़ा कम है ना बाबू। देखो मैं बताता हूँ तुम्हें, ये देखो टेन थीटा यहाँ हल कर रहा हूँ, ये कॉट थीटा को हम वन अपान टेन कर सकते हैं, बोलो कॉट थीटा को वन अपान टेन कर सकते हैं, टेन से टेन कट जाएगा, कुल मिला के वन आएगा। क्या आएगा? वन आएगा ना। हम्म, यानी हम कह सकते हैं इधर क्या आएगा वन और इक्वल ए बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, नीचे चार नवाई छत्तीस हो जाएगा। तिरछा गुणा करोगे तो ए बी बराबर कितना आएगा छः। इतना तुम्हें हल करना आता है, इसमें कोई दिक्कत किसी को नहीं होना चाहिए। नहीं समझ में आई मुझे बता देना। ए बी बराबर छः कैसे आया, मैं थोड़ा सा इधर तुम्हें डिस्क्राइब कर देता हूँ, ऊपर देख लो, यहाँ पे डायरेक्ट आंसर लिख दिया हूँ, कोई दिक्कत नहीं बेटा, देख लो। देखो एक्चुअली जब इसका गुणा करोगे तुम ए बी स्क्वायर का वन में करोगे तो ए बी स्क्वायर होगा और छत्तीस का वन में करोगे तो छत्तीस होगा। फाइनल में ये ए बी का स्क्वायर बराबर छत्तीस आएगा, तो ए बी बराबर निकालोगे बेटा तो ये ऐसे आएगा ना, स्क्वायर हटेगा अंडर रूट लगेगा, इसका वर्गमूल प्लस माइनस छः आएगा, तो माइनस में तो होगी नहीं ऊंचाई उसकी, प्लस में ही होगी, तो ए बी का मान छः आ गया। अब नीचे लिख दो, अतः सिद्ध हुआ, अतः सिद्ध हुआ मीनार की ऊंचाई कितना है, छः मीटर है। ठीक है, यही तो हमें सिद्ध करना था, ए बी छः ही लाना था ना, मैंने छः यूज नहीं किया कहीं, बाद में लाया हूँ ना। लिख दो इतना सिद्ध हुआ कि ऊंचाई कितना है, छः मीटर। इस तरह से आपका पूरा पूरा चैप्टर नौ खत्म हो गया बेटा, त्रिकोणमिति आपका खत्म हो गई कक्षा दस की। अब हम अगली क्लास में पढ़ेंगे वृत्त, सर्कल पढ़ेंगे। ठीक है, आप सभी मुझे कमेंट करके बताओ बेटा, अगर कोई वृत्त दिया है जिसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर दी है तो उसका व्यास कितना होगा? कोई बताएगा एनीवन? अगर कोई वृत्त दिया है जिसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है तो उसका व्यास कितना होगा? देखियो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, लिख लो, पूरा पूरा हल हो गया, हो गया। चलो मैंने बहुत टाइम दिया आपको लिखने के लिए, तो बेटा ये एंड हुआ आपका। साथियों चलते चलते एक बात बता दें, अगर आपको मैथ नहीं आती, मैथ आप बिल्कुल जीरो लेवल से सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर देखिए आपको डिटेल दिख रही है, कक्षा एक से दस तक पूरा कंप्लीट BASIC MATH मात्र फाइव हंड्रेड टू रुपये में आप हमारे PVR Study ऐप से जाके परचेज कर सकते हैं। पचास परसेंट का डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा। अगर आप क्लास टेंथ में पढ़ते हैं तो इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस तक आपको ये डिस्काउंट मिलेगा कक्षा दस वालों को, ठीक है। बाकी नॉर्मल लोगों को केवल दस जनवरी तक ऑफर खत्म हो गया। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करिए, डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दिया गया है। अगली क्लास और अन्य लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, चेक करना एक बार। Thank you. और क्लास को लाइक शेयर करना बाबू, ठीक है, लाइक शेयर जरूर करना, जिससे कि फ्री में पढ़ सको घर बैठे, पूरा कोर्स बिल्कुल फ्री।